समाजवादी पार्टी तो अब 2022 के चुनाओं के बाद, दसमाज के बाद समाफ्तवादी पार्टी हो जाएगी, समाफ्तवादी पार्टी के नाम से इसको पुकारा जाएगा देखिए, स्रीराम जो हैं हमारे पुर्वज हैं, हम उनके वनसज हैं, हम स्रीराम के वनसज हैं, बलकि हर हिंदूस्तानी स्रीराम के वनसज हैं और जो कोई उन पर उंगली उठाता है चे कोई मोलाना हो चे मोलवी हो चे मोलाना नी हो चे मुप्ती हो तो मैं समझता हूँ हिंदुस्तानी नहीं है वो देश का गद्दार है क्योंकि यहाँ पर इसलाम नहीं था यहाँ पर साड़े चोदा सुव साल पहले अरब देश में इसलाम आया है हिंदुस्तान में सब लोग पहले हिंदु ही थे, सब लोग कनवर्ट होई वे चाहे वे औरंग जेव के जमाने में तलवार के बलपर हुए हूँ जे अन्या बादसाओं के जमाने में जो है जोड़ जबर जिस्तित है उनको कनवर्ट किया गया हूँ लेकिन हम सब के रीति रिवाज और हम सब के पुरवज पहले हिंदु ही थे हमने जो है नमाज और रोजा सभीकार किया है हम अपने पुरवजों को नहीं भूल सकते हम onके बंसजे नहुम उनका अपमान होना देख सकते अगर किसी में दम है तो हमको रोक कर दिखा दे हम नारे लगा रहे हैं जे सिरी राम जे सिरी राम वनमे मातरम वनडे वनर वनर भारत माता की याई माराज माहाराज राजा यह महाराज की सरकार है यह यहां महाराज देश के राजा तो हम के डर नहीं है, किसी को भी डर नहीं है, पूरी पर्देश जो है, वो निडर है आज के टाइम में, और मैं भी निडर हूँ, और आगे भी निडर ही रहेंगे. अखलेश तो दस तारिक के बाद भाग जाएगा, उसने तो टिकट करा रखा, लंदन का बुक करा रखा, टिकट भाग जाएगा, आप भी पश्चिम से आए है, वो कहले पश्चिम से साइकल बड़ी रफ्ता से आ रहे हैं, पूर्वान चल की तरफ, आरे साइकल की तो हमने प जमाना नहीं है, अब तो बिलडोजर का जमाना है